Everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है what your spouse wants to tell about you behind your back. तो आपके पीठ के पीछे जो है वो आपके फ्यूचर spouse जो है वो लोगों से क्या कहेंगे या आपके नेचर या पर्सनालिटी के बारे में। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने जोडियक साइन से चूज कर सकते हैं। नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आपके फ्यूचर spouse आपके बारे में क्या कहते हैं। नाइन ऑफ कप्स, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, आपको एक विश फुलफिलमेंट की तरीके से देखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है द हर्मिट, virgo एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है द फूल, aquarius एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है six of wands, Aries, Leo, sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है knight of coins, Virgo energy है। नेक्स्ट आ रहा है page of coins, okay. Next आ रहा है six of swords, Aries, oh sorry, Libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है the wheel of fortune, ace of swords, Gemini energy है। और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास मैजिशियन, हेवी मर्करी है। तो यहाँ पर जो है आपके फ्यूचर spouse या spouse, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट करना, वो जो है आपके पीठ पीछे लोगों से क्या कहते हैं, तो मैं यहाँ पे ये बता रही हूँ। तो नाइन ऑफ कप्स है। नाइन ऑफ कप्स जो है वो एक विश फुलफिलमेंट को दिखाता है कि विश फुलफिलमेंट जो है जैसा उन्होंने चाहा था अपना spouse या पार्टनर, पार्टनर कहना ज़्यादा बेहतर रहेगा, तो वो जो है आपको उसी तरीके से देखते हैं। अगर वो मेल हैं तो फीमेल के लिए होगा, अगर आप फीमेल हैं तो मेल के लिए होगा। तो उसमें जो है वो आपको ओवरऑल तरीके से हर तरीके से जो भी उन्होंने अपने क्राइटेरिया बना रखे होंगे उसमें जो है टिक बॉक्सेस लगते हैं। यहाँ पर जो है वो आपके गालों को सहलाना, आपके लिप्स की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन महसूस करेंगे, चाहे आपका कोई भी जेंडर हो। तो यहाँ पर जो है वो आपको किसिंग करने के मूड में ज़्यादा रहते होंगे, तो थोड़े से फ्लर्टेशियस एनर्जी है, लेकिन आप जो है हमेशा शाई करते होगे या फिर जो थोड़ा सा उन्हें रोकते होगे, तो वो जो ब्लशिंग एनर्जी है वो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और लोगों से कहेंगे कि आप बहुत ज़्यादा शर्मीले इंसान हो। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। और आपको वो इस तरीके से देखते हैं कि ईश्वर की तरफ से जो है उन्हें एक अच्छा इनाम मिला है, जिसकी आ, मतलब उन्होंने सोचा नहीं था कि इतना अच्छा पार्टनर उन्हें मिल पाएगा, लेकिन आप जो है उनकी केयर इस तरीके से करते हो या करती हो कि जिससे उनको ऐसा लगता है कि उन्होंने एक ट्रॉफी वाइफ या ट्रॉफी हस्बैंड को पाया है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है, वो आपके बारे में ये बोलेंगे, क्योंकि आप उनकी केयरिंग एनर्जी जो है, आप उनकी केयर या रिस्पेक्ट जो है वो इस तरीके से करते होगे जिससे उनको और ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण भी महसूस होता होगा और अपने आप में एक आ, कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव तरीके का एक कॉन्फिडेंस लेवल भी जो है वो बढ़ता होगा। नेक्स्ट आ रहा है द हर्मिट का कार्ड आया है।
हर्मिट जो है virgo एनर्जी को दिखाता है। आप काफ़ी ज़्यादा शांत पर्सन हो, अपने आप में सोचना या अपने डीप कॉन्वर्जेशन अपने तक रखना पसंद करते हो। कुछ कुछ चीज़ें आप अपने पार्टनर से शेयर ज़रूर करते होगे, लेकिन आपका जो नेचर है वो काफ़ी ज़्यादा ऐसा है कि आपका दिमाग हर समय चलता रहता है। आपसे कुछ भी पूछ लिया जाए लेकिन आपके पास उसका सटीक उत्तर होता है। आप कभी भी ऐसे नहीं बिहेव करते हो कि यार मुझे पढ़कर बताना पड़ेगा या मैं पता करता हूँ। आपके पास उसका ऑलरेडी जवाब होता है, क्योंकि खासकर जो है कह सकते हैं लाइफ को लेकर आपने लाइफ के बारे में बहुत ज़्यादा ऑब्जर्वेशन करी है, लोगों के बारे में एक्सपीरियंस्ड हो आप, जिसको आपके पर्सन जो है वो यही कहते हैं लोगों के सामने कि आप एक्सपीरियंस्ड हो। बेशक आपकी उतनी एज नहीं है लेकिन आपको लाइफ का एक्सपीरियंस है, अच्छा बुरा आ, हर तरीके की चीज़ का एक्सपीरियंस है। तो आप अपने अंदर जो वो विजडम लेकर चलते हो या स्पिरिचुअल विजडम लेकर चलते हो, उस तरीके की एनर्जी आपको हो सकता है विंटर टाइम बहुत ज़्यादा पसंद हो, या फिर जो है आपको जो अलग-अलग तरीके की स्टोरीज होती हैं, या चाहे स्पिरिचुअल स्टोरी हो चाहे किसी और तो, तरीके की स्टोरी हो या फिक्शंस हो, या फिर आपको मूवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद हो सकता है। तो लोगों के सामने वो ये भी कहेंगे कि उससे भी जो है आप सीखते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई भी अगर मूवी देखी या स्टोरी देखी तो उसमें जो मैसेज छुपा हुआ है या जो कैरेक्टर से आप सीख सकते हो, तो वो भी जो है आप सीखने की हमेशा कोशिश करते हो। तो इस तरीके की एनर्जी है, तो आपको लर्निंग रखना बहुत ज़्यादा पसंद है, चाहे वो आपको किसी भी पर्सपेक्टिव में मिले। तो आप एक कह सकते हैं कि लाइफ के लिए लॉन्ग, लाइफ लॉन्ग जो है स्टूडेंट हो, इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है तो फूल का कार्ड आया, तो फूल जो है aquarius एनर्जी को दिखाता है। आप रिस्क टेकिंग एबिलिटी रखते हो, लेकिन सोच समझ कर ही जो है आगे बढ़ना भी चाहते हो। ऐसा नहीं है कि यंग या यूथफुलनेस के चक्कर में जो है आप अपनी विजडम को खो दो, तो ऐसा नहीं है। अगर आप एक फॉर एग्जांपल आपको कोई ड्रीम है और आप जो है वो उस चीज़ को अचीव करना चाहते हो, तो उसके लिए आप स्टेप्स या एक्शंस लेना भी पसंद करोगे। ऐसे नहीं है कि सिर्फ ख्याली पुलाव बना रहे हो और बैठे-बैठे बातें कर रहे हो। तो आप में बहुत ज़्यादा एक्शन का और इमोशंस का, ड्रीम्स का एक समावेश है, या कह सकते हैं बैलेंस है, जिसको आप बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से कैरी करते हो। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी जो है विक्ट्री, सक्सेस, एक पब्लिक रिकॉग्निशन को दिखाती है। आप जहाँ पे भी रहते हो, चाहे आप होम मेकर हो, चाहे आप जॉब करते हो, चाहे आप बिजनेस करते हो, चाहे आप कुछ भी करते हो, लेकिन आसपास के लोगों के बीच में आपकी एक लीडरशिप क्वालिटी होगी। लोगों से बातचीत करना, लोगों के ओपिनियन को एक पुश देना, या ये मतलब, या ये भी कह सकते हैं कि <clears throat> एक सही तरीके का अप्रोच देना लाइफ को, उसकी वजह से आपको लीडरशिप क्वालिटी के तरीके से देखा जाता होगा। तो हो सकता है सोसाइटी के आप मेंबर हो या सोसाइटी के आप प्रेसिडेंट हो, इस तरीके की चीज़ें भी होंगी कि चार लोगों से बातचीत करके आप सही तरीके का डिसीजन ले पाते होगे और एक रिस्पॉन्सिबल जॉब को या लीडरशिप क्वालिटी को भी बहुत अच्छे तरीके से निभा सकते हो। तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ले पा रहे हो, इमोशनली इंटेलिजेंट भी हो, एम्पैथेटिक भी हो, कि लोगों के जो दुख हैं या इमोशंस है उनकी भी कद्र करना जानते हो। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली या अपने आसपास के लोगों की रिस्पेक्ट कर रहे हो, जो अनजान है उसकी भी रिस्पेक्ट कर रहे हो, रिस्पेक्ट से बात करना जानते हो, रिस्पेक्ट लेना जानते हो। तो दोनों ही तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा नाइट ऑफ कॉइन्स है, virgo एनर्जी है। यहाँ पर जो है आपके पर्सन जो है वो आपको देखते हैं या पार्टनर आपके बारे में ये कहते हैं कि आप काफी ज्यादा slow and steady wins the race में बिलीव करते हो। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोग जो है वो जल्दी जल्दी सब कुछ अचीव कर लेना चाहते हैं, लेकिन आपको मालूम है आपका जो intuition है वो ये चीज़ कहती है कि काफ़ी लंबा समय लगता है। अगर ज़िंदगी में इज्जत बनानी है तो उसको सारी ज़िंदगी कैरी करने के लिए भी लंबा समय लगेगा। ऐसे नहीं कि चार दिन की जो है वो इज्जत बनी और पांचवें दिन जो है वो गायब हो गई। आपको ऐसी चीज़ नहीं चाहिए। तो आप बहुत ज़्यादा सॉलिड पर्सन हो, जिस चीज़ में इन्वेस्ट करते हो, चाहे वो इमोशंस हो चाहे वो पैसा हो, उसको लॉन्ग टर्म जो है उसका रिवॉर्ड पाना चाहते हो। तो ऐसी एनर्जी है। आपको इन्वेस्टमेंट का भी बहुत ज़्यादा शौक हो सकता है, इकोनॉमिक्स आपकी अच्छी हो सकती है या पॉलिटिक्स आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है, साइकोलॉजी भी आपकी अच्छी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है आपकी डिग्री हो, हो भी सकता है आपने जो है इसमें डिग्री ली हो, लेकिन आपके जो एक नॉर्मल जो तरीका है, जो लीडरशिप क्वालिटी है या जो कह सकते हैं लोगों की समझ है, वो जो है और लोगों से या एवरेज लोगों से ज़्यादा है। तो इस तरीके से जो है आप अपना डिसीजन सही तरीके का ले पाते हो। आपको एनिमल से बहुत ज़्यादा प्यार है, बेशक वो डॉग हो, कैट हो, जो है वो पेट्स में ऐसे रखा जाता है। और अगर आपके पास इस तरीके के जैसे मान लो काओ या बफेलो भी है और आप, अगर आप विलेज एरिया से बिलोंग करते हो तो भी जो है वहाँ पर भी आपको इनसे जो है प्यार रहेगा, क्योंकि आप उनकी केयर करना जानते हो, आपका केयरिंग या नर्चरिंग नेचर है। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है। तो पेज ऑफ कॉइन्स जो है न्यू अपॉर्चुनिटी को दिखाता है। जैसे मैंने कहा कि आपके जो पार्टनर है वो लोगों से यही कहेंगे कि आप लर्न करना बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से फास्ट लर्नर हो, या ये कह सकते हैं कि आप आ, हर चीज़ को लर्न करने में इच्छुक रहते हो जो आपको अच्छी लगती है, तो उसकी वजह से जो है आपको अपनी ही नॉलेज होगी। हो सकता है <clears throat> एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे मान लो सिर्फ एग्जांपल है, ज़रूरी नहीं है कि सभी से रेजोनेट करे। स्वेटर बुनना भी एक कला है, तो उसमें भी जो है इनोवेशन करना, या अगर कुकिंग भी आप कर रहे हो तो उसमें जो है जैसे मान लो केक बना रहे हो, ठीक है, तो केक को जो है अलग-अलग तरीके से डेकोरेट करना या उसमें अलग-अलग इनोवेशन करना, ये ऐसे नहीं ऐसे करना, ऐसे नहीं ऐसे करना, तो वो लर्निंग एक्सपीरियंस जो है वो आपका बहुत ज़्यादा अच्छा है। आपको बच्चे और एनिमल्स बहुत ज़्यादा पसंद है। हाँ, आप अकेले जो है वो थोड़ा ज़्यादा रहना पसंद करते हो एज़ कंपेयर टू कि भीड़ में रहना आपको ज़्यादा पसंद नहीं है। कुछ समय के लिए रह लोगे बट बहुत लंबे समय तक नहीं, आपको पसंद नहीं है। आपको माउंटेन्स या ठंडा इलाका या विंटर सीजन बहुत ज़्यादा पसंद हो सकता है। आपको Switzerland, New Zealand, European countries या फिर जो है आर्कटिक ओशन, आर्कटिक ओशन कह रही हूँ, जो नॉर्थ जैसे आइसलैंड हो गया, कनाडा का ऊपरी भाग हो गया या रशिया का ऊपरी भाग हो गया, साइबेरिया हो गया, तो वहां पे जाने की इच्छा होगी अगर अभी तक आप नहीं गए हो। क्या आपको ठंडा इलाका देखना या जहाँ पे खूब बर्फ पड़ती हो या वहां पे एक शांति हो, एक जैसे अलग सा माहौल होता है, वैसा जो है एनर्जी में रहने की इच्छा है, चाहे वो कुछ समय के लिए हो या घूमने जाने की इच्छा है। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी। तो सिक्स ऑफ सॉर्ड्स जो है वो मूविंग अवे या फर्दर जो आपके लिए सही है, आपके लाइफ में ऐसा भी कुछ हुआ होगा, डिपेंड करता है, सबकी सिचुएशन अलग-अलग होगी, रेजोनेट अलग-अलग चीज़ें करेंगी। आपने अपनी लाइफ में बहुत सारा उथल-पुथल देखा है, ऐसी उथल-पुथल देखी है जिसकी वजह से आपने लाइफ लेसन्स को जल्दी लर्न किया है अपनी एज से। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपनी लाइफ में कुछ देख ही नहीं पाते हैं और उनको जो है मौका भी नहीं मिलता है, लेकिन आपने अपनी लाइफ में बहुत कुछ अपनी ही लाइफ से सीखा है, चाहे वो माँ बाप की बीमारी हो, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट हो, किसी अपने का बिछड़ जाना हो या मृत्यु हो जाना हो, हालाँकि सबके लिए रेजोनेट नहीं करेगा, मैं पहले ही कह रही हूँ। तो कोई भी चीज़ रही हो जिसकी वजह से आपने अपनी लाइफ में बहुत कुछ लाइफ लेसन को सीखा है, उसकी वजह से आपके पार्टनर आपको एडमायर भी करते हैं और आपकी जो स्ट्रेंथ है, मेंटल स्ट्रेंथ है, उसको भी एडमायर करते हैं कि आपकी तारीफ जो है वो पीठ पीछे भी करते हैं कि इस तरीके की स्ट्रॉन्ग वुमेन या मैन मैंने नहीं देखा, क्योंकि वो इतने मुश्किल समय में भी उसने अपने आप को संभाला है। हो सकता है आपका चाइल्डहुड उतना अच्छा ना रहा हो या किसी कारण से प्रॉब्लम रही हो जिसकी वजह से आपने अपने आप को ही रेज किया है, तो ऐसी एनर्जी भी यहाँ पर आ रही है। आप अपने इमोशंस को काफ़ी हद तक छुपाते होगे, लेकिन अपने बच्चे के सामने जो है या किड्स के सामने जो है या एनिमल्स के सामने आपके इमोशंस बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्रेस होते हैं। तो इसी वजह से जो है आप लोगों से थोड़ा दूर हटना चाहते हो, लेकिन उनके पास मतलब बच्चों के पास या चिल्ड्रन के पास या इवन पार्टनर के पास भी आना पसंद करते हो। तो आपके पार्टनर भी जो है आपको सेफ्टी या सिक्योरिटी या प्रोटेक्टिवनेस वो एक्सप्रेस करते हैं, उसी वजह से आप अपने पार्टनर को भी पसंद करते हो और उन्हें मालूम है ये चीज़। नेक्स्ट आ रहा है व्हील ऑफ फॉर्चून। आपने अपनी डेस्टिनी को खुद से लिखा है, तो इस तरीके की एनर्जी है। आप अपनी डेस्टिनी खुद बना रहे हो, उसमें खुद काम कर रहे हो और आपको मालूम है आपके बहुत सारे ड्रीम्स है, आप एम्बिशियस हो गए, जिसकी वजह से आपके पार्टनर आपको सपोर्ट भी करते हैं और आपकी एक प्रशंसा भी करते हैं कि इतना कुछ हो जाने के बावजूद जो है ये इंसान हार नहीं मान रहा है और अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश करता है। तो वो डेस्टिनी को जो है आपकी जो आप बनाना चाहते हो अपनी लाइफ में, जो बनना चाहते हो, उसमें जो है आपको सपोर्ट दे रहे हैं। तो इस वजह से वो अपने आप को भी लकी मानते हैं। फाइनेंशियल तरीके से भी आप उन्हें सपोर्ट देना चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। तो एस ऑफ सॉर्ड्स जो है क्लियर कम्युनिकेशन को दिखाती है कि आप घुमा फिरा के बात करना पसंद नहीं करते हो, आप जो है एक्सक्यूजेस देना पसंद नहीं करते हो। आपको जो है ऐसी चीज़ नहीं है कि जैसे हर छोटी-छोटी चीज़ पे एक्सक्यूज़ दे दिया या फिर हर छोटी चीज़ को जो है निग्लेक्ट कर दिया, आप ऐसे नहीं करते हो। आपका मेंटल क्लैरिटी है, आपको लाइफ का अपना पता है कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है।
जो लोगों को अधिकतर नहीं पता होता, लेकिन आपको पता है, इस वजह से भी आप, आपके जो पार्टनर है वो आपके पीठ पीछे जो है आपकी प्रशंसा करते हैं और उन्हें मालूम है कि आपके मेंटल क्लैरिटी, जैसे मैंने कहा कि आपका दिमाग हर समय चलता रहता है, तो आप हर समय जो है दिमाग से एक्टिव रहते हो, अपना काम करते रहते हो, जो भी आपको काम करना है या कुछ नया सीखना है या लोगों से बात ही करनी है, तो उसमें भी जो है आप अपनी चीज़ों को और ज़्यादा इम्प्रूव करना पसंद करते हो। थोड़ा सा परफेक्शनिज्म भी होगा आप में। नेक्स्ट आ रहा है म्यूजिशियन का कार्ड आया, हैवी मर्करी है, आपका हस्त नक्षत्र हो सकता है, अनुराधा हो सकता है, रेवती हो सकता है और भरणी भी हो सकता है, अश्लेषा भी हो सकता है। हालाँकि सभी से रेजोनेट नहीं करेगा, लेकिन आपके बर्थ चार्ट में मर्करी का काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस होगी, या आपका बुध पर्वत जो आपके हाथों में रेखाओं में होता है वो भी उभरा हुआ होगा। जो हमारी छोटी वाली उंगली होती है हाथों की, उसके ठीक नीचे बुध पर्वत होता है, तो वही चीज जो है वो थोड़ी उभरी हुई होगी, जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ में विजडम जो है वो क्रिएट कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे virgo की और Gemini की एनर्जी बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है और आपकी लाइफ में विजडम की वजह से बहुत सारी चीजों को आप अचीव करोगे और आपके पार्टनर जो है वो आपके पोटेंशियल को जानते हैं और वो आपकी प्रशंसा भी इसलिए करते हैं। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। पहला ये आया है और नेक्स्ट ये आया है। तो यहाँ पर जो है आपके पर्सन जो भी हो, पार्टनर हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आपकी तरफ बहुत ज़्यादा नोटिसेबल चीज़ों को देखते हैं, आपकी हर छोटी सी छोटी बड़ी चीज़ को वो नोटिस करते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे जो है थोड़ा सा love मेकिंग आ रही है, तो आपके साथ जो है सोल टू सोल कनेक्शन भी क्रिएट कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं love कार्ड्स। <clears throat> पहला आ रहा है look deep within your heart and you will feel my love, my love for is as deep as ocean. तो आपको जो है वो एक सागर की गहराइयों तक जो है वो love करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है sexual union, honour the place in one another where you are one eternal soul for there you will find true bliss. तो यहाँ पर जो है यूनियन आ रही है, जैसे मैंने कहा सोल टू सोल जो है love मेकिंग कर रहे हो, और जब आप लोग इस तरीके की चीजों में आ जाओगे तो आपके पार्टनर जो है जो आपका रूप देखेंगे एज कंपेयर टू केयरिंग में, नर्चरिंग में या आपके desires में, तो उनको समझ आ जाएगा कि आपकी जो है जो छुपी हुई आपने अपने इमोशंस को सप्रेस किया है, चाहे वो सेक्सुअलिटी से रिलेटेड हो चाहे किसी और चीज़ से। हालाँकि ये नहीं बोलेंगे अपनी सेक्सुअलिटी से, आपकी सेक्सुअलिटी के सीक्रेट्स तो आप बाहर नहीं रिवील करेंगे, लेकिन वो समझ जरूर जाएँगे कि आपने जो है अपने इमोशंस में जो है सिर्फ और सिर्फ उन्हें जगह दी है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है, तो वो अपने आप को लकी मानेंगे। चलिए देख लेते हैं इस reading से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर आ रहा है एक हार्ट आया है, यहाँ पे आपकी लविंग सिचुएशन बहुत ज्यादा है, आप अपने इमोशंस को जो है बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्रेस नहीं करते हो, लेकिन love जो है वो यहाँ पर है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डियर आई है, तो डियर जो है वो शाइनेस को दिखाता है, तो शाइनेस जो है वो आपकी एक ब्लशिंग जो चीज़ है, जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा था कि शर्मीले हो आप, तो वो वाली एनर्जी है जिसको वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है डायमंड आया है, तो उनके हिसाब से जो है आप एक डायमंड हो। उनकी लाइफ में जो है इस तरीके का इंसान उन्होंने कभी देखा नहीं, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है या तो वो एरोगेंट होते हैं या फिर जो है वो बूस्टफुल होते हैं कि अपने बारे में ही बताते रहते हैं, मेरा ये मेरा वो, लेकिन आप जो है वो कुछ नहीं बोलते, अचीवमेंट्स को भी ज़्यादा रिवील करना पसंद नहीं करते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे गन विद द रोजेज आई है, तो आप प्रैक्टिकली लीगली बहुत ज़्यादा सही चलते हो और गलती करने में यकीन नहीं रखते हो। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे love आया है, तो आपसे वो love करते हैं, आप बहुत ज़्यादा उनसे love करोगे। और नेक्स्ट आया स्पून आया है, जैसे मैंने कहा था, एक मैंने सेंटेंस बोला था, शा-, शायद आपने अगर reading बहुत अच्छे से सुनी हो कि आपका जो love है वो बच्चों और एनिमल्स के सामने बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव होता है, तो आप अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा प्यार करोगे, तो उस तरीके का love जो है वो देखकर आपके पार्टनर जो है वो बहुत ज़्यादा खुश होंगे। चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से आपके लिए love लिरिक्स। दो दिल मिल रहे हैं परदेस मूवी का। नेक्स्ट आ रहा है no matter what boy zone का। नेक्स्ट आ रहा है एक दिन आप यस बॉस का। नेक्स्ट आ रहा है मैं अगर कहूँ ओम शांति ओम का। और नेक्स्ट आ रहा है आ, दिल इबादत तुम मिले। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, आप लोगों के बीच में इसी तरीके का romance रहेगा। चलिए सोच लीजिए अपना रैंडम क्वेश्चन, मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। तो पहला आ रहा है आपके लिए ask for help from others, तो दूसरों से मदद लीजिए। नेक्स्ट आ रहा है पीसफुल रेजोल्यूशन। नेक्स्ट आ रहा है गो सी एन एक्सपर्ट। और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए फुल मून और न्यू मून। तो यहाँ पर जो है ये चीज़ें आपके आंसर्स की तरीके से आ रही हैं। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आपके फ्यूचर spouse क्या एडमायर करते हैं और आपके पीठ पीछे क्या कहते हैं। आ रहा है टेम्परेंस, sagittarius एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है, ओवरवेलमिंग इमोशंस है, cancer, pisces, scorpio. नेक्स्ट आ रहा है ten of wands, Aries, Leo, sagittarius की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है द एम्परर, Aries एनर्जी है। King of swords, Libra energy है। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कप्स। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स। बहुत पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं। लविंग नेचर जो है वो आपका इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद है और उनका भी लविंग नेचर आपको पसंद होगा। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस, Libra एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स और नेक्स्ट आ रहा है द स्टार, aquarius एनर्जी है। तो यहाँ पे जोडियक साइन जो है वो प्रोमिनेंट है, aquarius है, Libra है, Gemini है, Aries है, cancer है और sagittarius है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपके पर्सन या पार्टनर कह सकते हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना, ठीक है। तो वो जो है आप में पेशेंस को बहुत ज़्यादा महत्व मतलब देखते हैं, जिसकी वजह से आपको एडमायर करते हैं। आजकल जो है वो ज़्यादातर लोगों में पेशेंस ही नहीं है। किसी भी चीज़ को देख लो, चाहे रोड पे हॉर्न ही बजाना क्यों ना हो, छोटी सी बात है, अगर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है तो हॉर्न बजाए जा रहे हैं बजाए जा रहे हैं, बट कोई फ़ायदा नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा भीड़ है और ट्रैफिक को निकलने में टाइम लगेगा तो हॉर्न बजाने का कोई मतलब ही नहीं है, बट आप में पेशेंस वो देखते हैं। तो लोगों के हिसाब से जो है, अगर लोगों से कंपैरिजन करें तो आप एक समझदार इंसान हो, आप जो है वाइज पर्सन हो, जो भी आपका जेंडर हो, और पेशेंस है आप में कि आपको पता है पेशेंस से ही जो है लाइफ को जिया जा सकता है, जो कि लोगों में अब ख़त्म होती जा रही है, खासकर यंग जनरेशन में। दूसरी चीज़ है कि आपके पास साम दाम दंड भेद, या कह सकते हैं कि आपके पास वो हर एनर्जी है या हर तरीके का टैक्टिक्स है जिससे आप अपना काम बनवा लेते हो, चाहे वो बाहर वाला हो चाहे वो घर वाला हो। तो हो सकता है आप बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से इन्फ्लुएंस कर लेते हो लोगों को, उनसे काम निकलवाना आपको बहुत अच्छी तरीके से आता है। और ऐसा नहीं है कि अपने स्वार्थ के लिए आप कोई गलत तरीके का काम कर रहे हो, नहीं, ये एक तरीका होता है, ये टैक्टिक्स होती है। हर इंसान को वो भी नहीं आता होता। अगर किसी से प्यार से काम करवाया जा सकता है तो प्यार से करवा लोगे, किसी के साथ बुद्धि का खेल करके अगर निकलवाना है काम तो वो निकलवा लोगे। तो बड़े ही आ, मतलब शातिर तो नहीं, शातिर एक नेगेटिव सेंस में कहा जाता है, बट आप चतुर जरूर हो, ठीक है, और एक पॉजिटिव सेंस में इस तरीके की एनर्जी है। तो आप जो है काफी ज्यादा मल्टी फैसेटेड पर्सनालिटी है आपकी, वर्सेटाइल पर्सन हो, कि जैसे कि सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ, कोई जैसे मान लो एक्टर है तो वो जो है नेगेटिव रोल भी कर लेता है, पॉजिटिव भी कर लेता है, रोमांटिक भी कर लेता है, सैड भी कर लेता है, एक्शन भी कर लेता है। तो वैसी ही एनर्जी है। तो आप काफी ज्यादा वर्सेटाइल पर्सनैलिटी है आपकी, आपकी लाइफ में। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। तो एस ऑफ कप्स जो है ओवरवेलमिंग इमोशंस को दिखाता है। आप जिनसे भी प्यार करते हो, मदर फादर हो, घर वाले हो, इन लॉज हो, या आ, बच्चे हैं घर में, जो भी हैं, ठीक है, या अपने पति हैं या पत्नी है या जो भी है, ठीक है, या फ्रेंड सर्कल में भी कुछ लोग ऐसे होंगे, तो उनसे आप अटूट प्रेम करते हो, उनके लिए जो है आप कुछ भी कर सकते हो। जैसे कि आ, कोई भी चीज़ ले लो, हर कोई अपनी फैमिली को पसंद करता है या प्यार करता है, लेकिन ऐसा भी नहीं होता कि अपनी फैमिली के लिए कर सब कुछ कर गुजरना, लेकिन आप जो है थोड़ी सी इस तरीके की एनर्जी में हो। इस चीज़ से कभी-कभी उन्हें डर भी लगता है और इस चीज़ से उन्हें प्राउड भी फील होता है। डर इसलिए लगता है कि अगर भगवान ना करे कुछ ऐसा हो जाए जिसमें जो है आपको कुछ नेगेटिव या डिस्ट्रक्शन करना पड़े तो आप नहीं हटोगे। एक तरीके से ये फैमिली के लिए अच्छा है पर्सपेक्टिव, लेकिन अगर लीगल तरीके से देखा जाए तो वो अच्छा नहीं है, ठीक है। तो वो दोनों ही तरीके से आपके बारे में बोलते हैं या सोचते हैं।
नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो टेन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज को दिखाता है, आप ओवरवर्क करते हो, अपना काम करते हो, जॉब करते हो या बिजनेस करते हो, या अगर नहीं भी करते हो, होम मेकर भी हो, तो भी जो है ओवर वर्क करते हो। तो आपकी ये टेंडेंसी है कि आप बहुत ज़्यादा काम करते हो, अपना भी काम छेड़ रखा है आपने, घर का भी काम कर रहे हो, तो आप अपने लिए टाइम जो है वो थोड़ा कम निकालते हो, सेक्रीफाइस थोड़ा ज़्यादा करते होगे, इस तरीके की एनर्जी है। तो त्याग वाली एनर्जी जो है वो एक तरीके से देखा जाए तो लोगों के हिसाब से बहुत अच्छी है, आजकल कौन किसी के लिए त्याग कर रहा है, लेकिन अपने लिए भी कुछ समय आपको निकालना चाहिए। तो उनका ये पर्सपेक्टिव है आपके पार्टनर का। दूसरी चीज़ है कि आप जो है अगर कोई मुसीबत भी आ रही है लाइफ में या फैमिली में, तो अपने ऊपर ले लोगे बजाय दूसरों के ऊपर जाने के। तो ये फैमिली पर्सपेक्टिव से तो बहुत अच्छा है कि यार मेरे लिए कोई ऐसा कर रहा है, लेकिन ये आपके लिए, आपकी इंडिविजुअल लाइफ के लिए थोड़ा सा खराब है। तो दोनों ही एस्पेक्ट यहाँ पे मैं पॉजिटिव नेगेटिव बता दे रही हूँ। नेक्स्ट आ रहा है एम्परर का कार्ड है। तो एम्परर जो है एरीज एनर्जी को दिखाता है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, आपके पास कमांडिंग वॉइस है। वॉइस जो है वो आपकी ऐसी है कि अगर आपने किसी कुछ कुछ बोल दिया तो वो जो है वो फिर वहीं पे टिक जाएगा। आपकी वॉइस जो है वो ऐसी है। तो हो सकता है आपकी काफी हाई पिच हो, अ, चाहे वो गर्ल हो चाहे वो बॉय हो, तो ऐसी चीज़ नहीं है, ऐसी वॉइस नहीं है कि जैसे अ, बहुत ज़्यादा धीमी आवाज़ हो या ऐसी चीज़ है। जैसे कि मेरी आवाज़ भी जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब बहुत तेज़ है एज़ कंपेयर टू लड़कियों के हिसाब से। लड़कियां जो है वो थोड़ा बहुत ज़्यादा प्यारी सी आवाज़ होती है, बट मेरी जो है वो हमेशा से मैं लीडरशिप उसमें रही हूँ, मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, बट लीडरशिप उसमें मैं रही हूँ। तो उस चीज़ से जो है मुझे टैकल करना आता है कि मेल को कैसे टैकल करना है, फीमेल को कैसे टैकल करना है, वही चीज़ है यहाँ पर। तो आपकी आवाज़ से ही आप अपना काम करवा लेते होगे, तो ऐसी एनर्जी है। दूसरी चीज़ है कि आपने लाइफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी को इस तरीके से ले लिया है कि जिसकी वजह से आप अपनी जो सॉफ्टनेस है उसको थोड़ा-थोड़ा खो देते हो कभी-कभी। कभी-कभी आपके पार्टनर को जो है ऐसा भी लगता है कि यार अपने से लिए भी समय निकालना चाहिए, इंसान को अपनी इंडिविजुअल लाइफ भी जीनी चाहिए। ठीक है रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है लाइफ है, जॉब है, सब कुछ है, लेकिन अपने आप में भी तो थोड़ा इंजॉयमेंट होना चाहिए। तो उस चीज़ में आपको थोड़ा सा चेंजेस लाने की ज़रूरत है और आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप ये चीज़ चेंजेस लेकर आओ। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। तो किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जो है, जैसे मैंने कहा कि आप थोड़े से डिटैच रहते होगे इमोशनली, और ऐसा नहीं है अपने परिवारजनों से या फ्रेंड सर्कल में जिससे प्यार करते हो, जो एक्चुअली आपके प्यार के लायक हैं, उनसे आप बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, लेकिन बाकी सबको थोड़ा हाथ से दूर ही रखना पसंद करते हो। ये आपकी एनर्जी है, आपकी प्रोटेक्टिवनेस है और आपका नेचर है। कोई बुराई नहीं है, वो बुराई के वे में नहीं कह रहे हैं, लेकिन कभी-कभी जो है थोड़ी डिप्लोमेसी भी खेलनी पड़ती है, लेकिन आप थोड़े स्ट्रिक्ट ज़्यादा हो क्योंकि आपने लाइफ में आ, जो है जैसे मैंने कहा त्याग दिए, दिया है, मतलब त्याग किया है अपनी लाइफ में और त्याग को देखा भी है, तो आप समझ पाते होगे कि सामने वाला सिर्फ टाइम पास इंसान है, ये कभी किसी के लिए सैक्रिफाइस नहीं करेगा, अपने लिए कर, नहीं करेगा, अपनी फैमिली के लिए नहीं करेगा, ये जो है इसकी वैल्यूज़ इतनी प्रोमिनेंट नहीं है, तो आपके हाई स्टैंडर्ड्स हैं, जिसकी वजह से कई बार कुछ लोग जो है वो आपको नेगेटिव लाइमलाइट में भी देखते होंगे। हालाँकि आपके पार्टनर नहीं चाहते हैं कि आपकी तरफ जो है वो कोई भी नेगेटिव कमेंट भी पास करे। तो आप बहुत लोगों के लिए बहुत अच्छे हो, 80% लोगों के लिए अच्छे हो, लेकिन 20% जो है वो आपकी इस आदत की, क्योंकि थोड़े से ब्लंट हो सकते हो आप, और जैसे मैंने कहा कि हाथ की दूरी पे रखना पसंद करते हो। हर इंसान जो है वो इतना वाइज नहीं होता, बहुत सारे लोग गलतियाँ करते रहते हैं, उससे भी नहीं सीखते और सारी ज़िंदगी निकल जाती है, मर भी जाते हैं तब भी वो नहीं सीखते हैं। ऐसी एनर्जी को जो है आप पसंद नहीं करते हो, आपका जो पर्सनली फेवरेट नहीं है वो आ, आपके पार्टनर जो है वो इस चीज़ को एडमायर करते हैं, लेकिन कभी-कभी उनके मन में आता है कि थोड़ी सी डिप्लोमेसी भी ठीक है, करने दो, हमें क्या करना है, ऐसी एनर्जी है, ठीक है। तो जो चीज़ आ रही है वो मैं आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कप्स है। तो सेवन ऑफ कप्स जो है आपके ड्रीम्स हैं, एम्बिशियस पर्सन हो आप, आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज दिखती है और उसमें से आप अच्छा चुनने की पूरी कोशिश करते हो और चुन भी पाते हो। तो सक्सेसफुल हो अपनी लाइफ में, जो भी आप कर रहे हो बहुत अच्छा कर रहे हो और इस तरीके से कर रहे हो कि जिसमें आपको और ज़्यादा महत्वपूर्ण या कह सकते हैं आ, आ, कह सकते हैं कि सक्सेस मिल रही है। तो जो जो चाहते हो वो वो पा रहे हो। तो आपका फोकस जो है वो काफ़ी ज़्यादा ड्रीम्स पे होगा। जो भी आप ड्रीम्स अपने फुलफिल करना चाहते हो अपने लाइफ में, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो नाम हो, चाहे वो फेमस होना हो, चाहे वो अपने काम में ख्याति क्रिएट करना हो, तो वो वाली एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स की एनर्जी। तो टू ऑफ कप्स की एनर्जी जो है सोलमेट कार्ड है। आपके पार्टनर जो है वो आपको डीपली love करते हैं और आप भी जो है उन्हें डीपली love करते हो। और यहाँ पे कॉन्वर्जेशन के थ्रू नहीं है कि बहुत मीठी मीठी बातें हो रही हैं, एक दूसरे के मन में वो जगह बन चुकी है कि कोई और उस जगह को नहीं ले सकता है या ले सकती है। यहाँ पे Taurus एनर्जी भी मुझे लग रहा है, हो सकता है कि आपके जो पार्टनर हो या आपके बर्थ चार्ट में Taurus एनर्जी थोड़ी प्रोमिनेंट हो। आपको पैसा अच्छा लगता है, love अच्छा लगता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप दोनों का जो एक डीपर कनेक्शन है वो इस तरीके का है कि जैसे अनस्पोकन love होता है, अनकंडीशनल अनस्पोकन love, कभी कहा नहीं आई love you, लेकिन उसके बावजूद जो है उसको डीपली फील कर लिया है, वो वाली एनर्जी है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है जस्टिस का कार्ड है। तो जस्टिस जो है Libra एनर्जी को दिखाता है। Libra एनर्जी जो है वो जस्टिस वाले इंसान है। तो आप जैसे मैंने कहा था ब्लंट हो और काफी हद तक न्यायपूर्ण बात करना पसंद करते हो आप। ज्यादातर लोग सोसाइटी में ये होता है और कोई आ, कह सकते हैं, अब इसका पर्सपेक्टिव मैं नहीं दूँगी कि सही ही है कि गलत ही है, लेकिन लोगों के रूल्स जो है वो अपने लिए कुछ और होते हैं, दूसरों के लिए कुछ और होते हैं। तो आप जो है ऐसे नहीं हो, जो रूल्स हैं उसको फॉलो करना है, चाहे वो घर वाला हो चाहे वो बाहर वाला हो। तो थोड़े स्ट्रिक्टनेस वाली एनर्जी है आपकी। तो इस वजह से जो है आपके पार्टनर तो इस चीज़ को एडमायर करते हैं और समझते हैं, क्योंकि आपके पास एक वैलिड रीज़न है इस चीज़ के लिए। लेकिन सोसाइटी में जैसे मैंने कहा कि अपने लिए रूल्स अलग होते हैं, हमारे बच्चे ने गाली दे दी तो कोई बात नहीं माफ़ कर दो, दूसरे ने गाली दे दी तो वो बहुत ख़राब है, तो वही चीज़ यहाँ पर आ रही है। तो इस चीज़ से आपका कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होता होगा, तो इसीलिए आप लोगों से थोड़ा दूर ही रट, हट, हटना पसंद करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स है। द थ्री ऑफ कप्स आपके तीन या पांच दोस्त ऐसे हो सकते हैं जो आपके बचपन से होंगे, बहुत घनिष्ठ होंगे, आपसे प्यार करते हैं बचपन से। और प्यार जो है वो यहाँ पर रोमांटिक चीज़ नहीं है, दूसरी तरीके का। लेकिन आपकी फ्रेंडशिप जो है, चाहे वो आप मेल हो चाहे वो फीमेल हो, आपकी एक अच्छी बॉन्डिंग को आपके पर्सन जो है वो समझते हैं कि इस तरीके की एनर्जी है और आप लोग हमेशा एक दूसरे के साथ रहे हो भाई बहन की तरीके से। इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं कि आपकी उन लोगों से साथ इतनी क्यों बनती है, क्योंकि उन्होंने आपको उसी तरीके से एक्सेप्ट किया है जैसे आप हो। और ये चीज़ जो है वो सोसाइटी में हमें नहीं मिलती है। अब सोसाइटी में बहुत ज़्यादा अच्छे बनना भी एक खतरनाक चीज़ हो जाती है और बहुत बुरे बनना भी खतरनाक चीज़ हो जाती है। तो कभी-कभी आपका पार्टनर जो है वो आपको ये बताएगा कि यार थोड़ा सा मिडल चलो, थोड़ी सी डिप्लोमेसी खेल सकते हो तो खेल लो, और आप करते भी होगे, कोशिश भी करोगे, लेकिन आपके अंदर की जो कॉन्शियस है वो ये कहती होगी नहीं ये गलत है, ये सही है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। ठीक है, तो ऐसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा स्टार का कार्ड है, तो स्टार जो है आपकी यूनिक शाइन को, आपकी जो यूनिक पर्सनालिटी है वो जो है आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा पसंद होगी और वो लोगों के सामने भी कहते होंगे कि आप लोगों से अलग हो, ज़्यादातर लोगों से, जो एक रेयर कह सकते हैं <coughs> सॉरी रेयर जेम जो होता है या रेयर डायमंड जो है वो सब जगह एक सा नहीं होता है। उसी तरीके की आपकी एनर्जी है, आपका नेचर, आपका प्योर सोल है, प्योर मन है, जिसमें आप जो है पोल्यूशन, जो सोसाइटी का पोल्यूशन है वो जो है आप नहीं लेकर आना चाहते। इस वजह से आपकी फिजिकल बॉडी, आपका चेहरा, आपकी फिजिकल बॉडी भी दमकती होगी और आपका मन जो है वो भी अच्छा होता होगा। तो आप एज के साथ बड़े नहीं हो रहे हो, एज के साथ यंग होते जा रहे हो, ऐसी एनर्जी है यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि आपकी एज तो बढ़ रही होगी लेकिन आपके जो चेहरे का नूर है वो जो है उसी तरीके का बरकरार है, क्योंकि आप अंदर से अच्छे हो, अंदर से साफ दिल हो, जो कि आजकल नहीं है। तो इस वजह से आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा एडमायर करेंगे और बाहर वाले भी जो आपको पसंद करते हैं वो इसी वजह से पसंद करते हैं क्योंकि आप इनोसेंट हो अभी भी। इतना सब कुछ देखने के बावजूद, सैक्रिफाइस करने के बावजूद, सोसाइटी का रंग देखने के बावजूद आप जो है गिरगिट नहीं बने हो, आप जो है एक इनोसेंट चाइल्ड की तरीके से हो। जिस तरीके से इस कार्ड में मेमना देख रही हूँ मैं उसके हाथों में, तो उस एनिमल को, उस मेमने की तरीके से सॉफ्ट हो। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि यहाँ पर सॉफ्टनेस है, लेकिन हाँ ज़रूरी है हमारी सोसाइटी में रहने के लिए, क्योंकि सोसाइटी में हर इंसान जो है वो अच्छा नहीं है, तो हमें अपने आप को प्रोटेक्ट करना पड़ता है। इस वजह से आप किंग ऑफ सॉर्ड्स वाली भी एनर्जी में हो, आप होपफुल हो, ऑप्टिमिस्टिक हो और लोगों को होप देते होंगे, लोग आपसे इंस्पायर होते होंगे, लोग आपसे मोटिवेट होते होंगे। इस वजह से भी आपके पर्सन जो है वो आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं और आपके पीठ पीछे आपकी प्रशंसा करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कुछ और कार्ड्स। तो पहला ये आया है और नेक्स्ट ये आया। यहाँ पे तो आप अपने मन को, मतलब जो आप दिल, आपका दिल कहता है वो आप करते हो और खुशी से रहना पसंद करते हो, पैशनेट हार्ट है। तो चलिए देखते हैं क्या कहता है। Transformation your relationship with one another is about to deepen, love conquers and transforms all thing. तो ट्रांसफॉर्मेशन को जो है वो पसंद करते हैं, थोड़ा सा बस आपसे वो डिप्लोमेसी चाहते हैं कि आप कभी-कभी जो है स्ट्रिक्टनेस को थोड़ा छोड़कर जो है वो आप डिप्लोमेसी में आ जाएँ। तो थोड़ा थोड़ा आप सीख भी रहे हो, सोसाइटी में ये चीज़ कभी कभी ज़रूरी पड़ जाती है। नेक्स्ट आ रहा है when you pass from this world you take nothing with you but your soul and memories you have shared with those you love. तो आप जिनसे भी love करते हो उनके साथ मेमोरीज बनाना, वो प्राइवेट मोमेंट्स, ज़रूरी नहीं है आप सोशल मीडिया पे डालो। हर इंसान जो है वो आजकल मेजोरिटी जो है वो बर्थडे की फ़ोटो, एनिवर्सरी की फ़ोटो, बेबी के आने की फ़ोटो, हर कुछ जो है वो सोशल मीडिया पे डाल रहे हो। आप नहीं डालते हो, आपका मन नहीं है, क्योंकि आपको लोगों से जो है, आपकी ये नेचर है कि आप लोगों से जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होते हो। आपके मन में ये आता है कि लोगों को क्या दिखाना या लोगों से क्या देखना, मैं जो हूँ जहाँ पर हूँ, जिन लोगों के साथ हूँ, उनसे जो है मेरी मेमोरी अच्छी रहे, वो मुझे love करते रहें, मैं उनको रिस्पेक्ट करता रहूँ, ऐसी एनर्जी है और बहुत प्यारी एनर्जी है। अधिकतर लोग जो है वो मिसअंडरस्टैंड करते हैं ऐसे लोगों को, बट हम उसका कुछ कर नहीं सकते। तो इसी तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे जो है स्टारफिश आई है, हीलिंग हो रही है, आपने अपने आप को हील किया है और लोगों को भी जो है आप हील करना चाहते हो। तो हो सकता है आप कोई बिजनेस सोच रहे हो कि मैं ये स्टार्ट करूँ या कुछ और चीज़, या बच्चों को जो है हील करना चाहते हो, काउंसलिंग करना चाहते हो, तो वो भी स्टार्ट हो सकता है, हालाँकि सबके लिए रेजोनेट नहीं करेगा। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फ्लावर आया है, तो परफ्यूम्स का बहुत ज़्यादा शौक हो सकता है, रूम फ्रेशनर या जो भी घर में चीज़ें यूज़ होती हैं खुशबूदार, तो वो जो है आपको बहुत ज़्यादा पसंद होगी और आपके पर्सन भी जो है इस चीज़ को पसंद करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है कैमरा, आपको फोटोग्राफी का शौक हो सकता है, फोटोग्राफी करना बहुत ज़्यादा पसंद होगा, या फिर जो आपको फोटोज़ क्लिक करना या मेमोरीज को रखना, इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे प्लैनेट आया है, तो प्लैनेट जो है एक चेंजेस को दिखाता है, डेस्टिनी को। आप अपनी डेस्टिनी खुद लिख रहे हो, लेकिन आपको मालूम है कि ईश्वर की मर्जी से ही ये सब हो रहा है, तो उस चीज़ को आप रिस्पेक्ट भी करते हो। तो चलिए देखते हैं कुछ love song. I love you always forever, Donna Lewis का। नेक्स्ट आ रहा है आपकी आंखों में घर मूवी का, आई थिंक ये आ, आ, मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, विनोद मेहरा और रेखा का गाना है, ठीक है, जो पुर, आ, मतलब पहले थे, हम लोग तो बच्चे भी नहीं रहे थे तब, पैदा भी नहीं हुए थे। नेक्स्ट आ रहा है अदाएं भी है मोहब्बत भी है दिल है कि मानता नहीं। नेक्स्ट आ रहा है पल पल दिल के पास। और नेक्स्ट आ रहा है my heart will go on Titanic. तो इसी तरीके का love है, जो सैक्रिफाइस हुआ था तो उस चीज का ही आपके अंदर एक मतलब भावना है, जो कि अच्छी भावना है, लेकिन उसके बावजूद जो है कभी-कभी अपने लिए भी समय निकालना चाहिए। तो आपके पार्टनर ये ज़रूर चाहते हैं आप में। चलिए सोच लीजिए अपना रैंडम क्वेश्चन, मैं आंसर्स निकाल रही हूँ। तो पहला आ रहा है यस यस यस, नेक्स्ट आ रहा है टेक एक्शन, नेक्स्ट आ रहा है यू आर रेडी, और नेक्स्ट आ रहा है आस्क योरसेल्फ। तो इस तरीके के आंसर्स आपको आ रहे हैं, आपको इंटरप्रेट खुद करने हैं। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, reading और एनर्जीज अच्छी लग रही है तो प्लीज इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.